अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। और आज की ये मेरी वीडियो एक ऐसे टॉपिक के ऊपर है जो टॉपिक काफ़ी मर्द हज़रात को erectile dysfunction में मुब्तला करवाता है। वो टॉपिक ये है, can weight cause erectile dysfunction, या सवाल ये है कि can weight loss treat your erectile dysfunction. जो ज़्यादा वेट होता है क्या वो आपको जो है वो नामर्द बना सकता है, या अगर आप वेट को लॉस करते हैं, लूज़ करते हैं, तो उसके बाद आप वेट लूज़ होने से आप अपने erectile dysfunction की treatment कर सकते हैं। तो ये जो है ये बड़ा अहम सवाल है जो हर बंदा जो है वो दूसरे बंदे से करता है कि मेरा वेट जो है वो बढ़ गया है, क्या मैं अपना वेट जो है वो रिड्यूस करूं और उस तरीके से मैं इस नामर्दी के प्रॉब्लम से जो है वो निजात हासिल कर सकता हूं या नहीं। तो आजकल तकरीबन यूएसए के अंदर अगर आप देखेंगे तो 30 मिलियंस से ज़्यादा लोग जो हैं वो ED में सफ़र कर रहे हैं। तो ओबेसिटी और ED का आपस में जो है वो एक लाजिम मलसूम जो है वो एक रिश्ता जुड़ा हुआ होता है, क्योंकि ओबेसिटी जो है वो आपके लिए बड़ी बीमारियां पैदा होने की जो है वो नवीद देती है। ओबेसिटी जो है वो बहुत सारी आपकी कंडीशंस ख़राब करती हैं और ख़राब कंडीशंस जो बनती हैं तो इसी कंडीशंस के अंदर आपको हार्ट डिजीज़ होती है मोटापे होने की वजह से, आप डायबिटीज़ में जो है वो सफ़र करते हैं मोटापे की वजह से, आप हार्ट के एथेरोस्क्लेरोसिस वाले प्रॉब्लम में जो है वो मुब्तला हो सकते हैं, आप हाई ब्लड प्रेशर के अंदर सफ़र कर सकते हैं, आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल जो है वो बढ़ सकता है। तो ये सब चीज़ें जो हैं वो आपको erectile dysfunction में मुब्तला करती हैं। तो इससे ये चीज़ जो है ऑब्वियसली अज़हर मिन शम्स वाज़ेह हो गई कि अगर आपका वेट ज़्यादा है तो आप ज़्यादा तौर पर रिस्क के ऊपर होते हैं कि आप ज़िंदगी के किसी न किसी हिस्से में नामर्द बन सकते हैं। तो ED जो है ये ओबेसिटी के साथ ED जो है जो होती है वो ट्रीट करने में भी बड़ी मुश्किल चीज़ होती है, क्योंकि जब ओबेस होता है बंदा, मोटा होता है, तो उसकी जो पीनस की साइज़ है वो भी कम हो जाती है और उसका पीनस जो है वो श्रिंक हो जाता है। तो इसी कंडीशन के अंदर ओवरवेट होने की वजह से जो है वो आपका डॉक्टर जो है वो भी आपको ट्रीट करने के हवाले से बड़ा शशदर और परेशान हो जाता है। तो एक बात है कि किस तरह आप अपना जो है वो वेट लूज़ करें। देखें, जो लूज़ करना है वेट, तो जब आप वेट लूज़ करेंगे तो उस तरीके से आप जो हैं वो काफ़ी हद तक erectile dysfunction से निजात हासिल कर सकते हैं। और कुछ लोग ऐसे होते हैं वो ये चाहते हैं कि किसी न किसी प्रोसीजर के ज़रिए हम अपना वेट लूज़ करें, लाइपोसक्शन करवा कर अपना वेट रिड्यूस करवाते हैं, स्टमक की सर्जरी जो है वो करवा कर अपना वेट जो है वो रिड्यूस करने की कोशिश करते हैं। या कुछ लोग जो ऐसे होते हैं जो एंटी ओबेसिटी की ड्रग्स जो मार्केट के अंदर ओरलोस्टेट या इस तरह की बहुत सारी प्रोडक्ट्स जो हैं वो मार्केट के अंदर आती हैं और वो इस्तेमाल करते हुए अपना वेट रिड्यूस करने की कोशिश करते हैं। अगर आप इन तरीकों से अपना वेट जो है वो रिड्यूस कर रहे हैं तो ये तरीके आपके लिए गलत हैं। ये तरीके आपको erectile dysfunction से निकाल नहीं पाएंगे, बल्कि आप ज़्यादा erectile dysfunction में जा सकते हैं, क्योंकि ओरलोस्टेट या ऐसी जो ड्रग्स होती हैं उनका भी बड़ा अहम रोल होता है erectile dysfunction करवाने में। तो अगर आपका वेट जो है वो ज़्यादा है तो इसी कंडीशन के अंदर जो है वो आपको जो है वो ज़्यादा एक्सरसाइज करनी है, अपनी कैलोरीज को जो है वो ज़्यादा तौर पर बर्न करना है, वाक के ऊपर जो है वो ज़्यादा तवज्जो देनी है, ब्रिस्क वाक जो है वो करनी है और ऐसी वाक करें जिसको एरोबिक एक्सरसाइज वगैरह कहते हैं, जो वाक से जो है वो आपके दिल का धड़कन जो है वो आपको खुद को फील हो। तो ऐसे तरीके से जो है वो आपका जो ऑक्सीडेटिव प्रोसेस है वो काफ़ी हद तक रिड्यूस हो जाएगा और जो इन्फ्लेमेटरी मार्कर्स हैं वो जो हैं वो कम हो जाती हैं जब आपका वेट जो है वो रिड्यूस होता है। तो ऐसे हवाले से आपको दो चीज़ें करने की कोशिश होनी चाहिए। एक चीज़ ये है कि आप रोज़ाना कैलोरीज कितनी इनटेक कर रहे हैं, कितनी आप कैलोरीज रोज़ाना पर डे के हवाले से ले रहे हैं, और इसके ऊपर भी आप तवज्जो दें कि आप रोज़ाना कितनी कैलोरीज जो हैं वो बर्न कर रहे हैं। तो कैलोरीज जितनी आप ले रहे हैं तकरीबन ट्रिपल आप जो हैं वो वो कैलोरीज जो हैं वो बर्न करने की कोशिश करें, ताकि जो है वो दो हिस्से जो कैलोरीज के हैं वो आपका जिस्म जो है वो आपकी चर्बी को बर्न करते हुए उसको ख़त्म करते हुए उससे जो है वो लेने की कोशिश करे। तो ये तरीक़ेकार जो है वो आपके लिए बड़ा बेनिफिशियल है। तो ऐसे हवाले से जब आपका वेट रिड्यूस होता है, न सिर्फ आपका erectile dysfunction का इशू काफ़ी हद तक कवर हो जाता है, बल्कि आपकी सेल्फ एस्टीम जो है वो भी बढ़ जाती है, इंक्रीज हो जाती है और मेंटल हेल्थ जो है उसमें भी बेहतरी आती है। अगर ये मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो आप मेरे इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। अस्सलाम।